कांग्रेस ने हिमाचल की चार और सीटों के प्रत्याशी तय कर दिए हैं। इनकी सूची भी जारी कर दी गई है, लेकिन हमीरपुर सीट पर पेंच अभी भी फंसा है। नई सूची में Kinnaur से Jagat Singh Negi को टिकट दिया गया है। अब Jagat Singh Negi की टक्कर सीधे बीजेपी प्रत्याशी से है और हमारे संवाददाता से खास बातचीत में Jagat Singh Negi ने कांग्रेस की जीत का दावा किया।
देश में 12 नवंबर को चुनाव होने हैं। लगातार तमाम दल अपने जीत के दावे कर रहे हैं और उम्मीदवारों का ढंग से जांच परख कर चयन कर रहे हैं। कुछ देर पहले ही कांग्रेस ने भी अपनी तीसरी लिस्ट निकाली है, जिस लिस्ट में चार नाम हैं और जिसमें एक नाम Jagat Singh Negi का है, जो Kinnaur से हैं। सर, आपका नाम शामिल है, पाँच नाम आने थे, एक नाम अभी नहीं आया, चार नामों की सूची में आपका नाम है। क्या लगता है आपको कि आगामी समय में जो चुनाव है उसमें आपका प्रदर्शन कैसा रहेगा, जनता आपको किस तरीके से वोट देगी और क्यों देगी?
पिछले पाँच वर्षों में हमें जो है विधानसभा में विपक्ष की भूमिका निभाने का दायित्व जो है जनता से प्राप्त हुआ था और उन पाँच सालों में हमने विपक्ष में रहते हुए अहम भूमिका जो है निभाई है, चाहे विधानसभा के अंदर हो चाहे विधानसभा के बाहर है, हर तरह से जन समस्याओं को हमने बखूबी सरकार के ध्यान में भी लाया और उसके समाधान के लिए भी भरपूर कोशिश की है। जैसे अगर प्रश्नों के रूप में हमने जो मामले उठाए, कोई 500-600 प्रश्न हमने जो है विधानसभा के अंदर दागे हैं सरकार के खिलाफ। बहुत सारे जो समस्याएँ हैं उसका समाधान भी हुआ है। प्रस्ताव के माध्यम से दर्जनों प्रस्ताव हमने विधानसभा के पटल पर रखे, जिससे सरकार को जो है हमने उसमें किसी भी किस्म की जो भी समस्या है उसका समाधान ढूंढने के लिए उनको मजबूर किया है। और जहां हमारे चुनाव क्षेत्र में है, हमारा जो पिछला कार्यकाल था जब कांग्रेस की सरकार थी, जब हमारे मुख्यमंत्री स्वर्गीय राजा वीरभद्र सिंह थे, उस समय हमने बहुत सारे स्कीमें जो है शुरू की थी, चाहे संपर्क सड़कों का है, चाहे पेयजल योजना है, चाहे शिक्षा का क्षेत्र है, चाहे हमारे अन्य कोई भी जो भी वहाँ पर मूलभूत सुविधाएं हैं, उसमें हमने बहुत अच्छा काम किया था। और उसी काम को इन पाँच सालों में बीजेपी की सरकार में उसको पूर्ण करने की हमने कोशिश की, परंतु वर्तमान सरकार की जो है एक प्रशासन पे पकड़ नहीं थी, जिस कारण जो है वो जो काम दो साल में काम पूरे होने थे वो पाँच सालों में भी पूरे नहीं हुए।
सर, आप Kinnaur से आते हैं, वही Kinnaur जहां का सेब काफ़ी फेमस है और कुछ दिनों पहले जो पेटी जिसमें एप्पल की पैकेजिंग की जाती है उस पर भी जीएसटी लगा दिया गया, ये मुद्दा भी काफ़ी गरमाया था। तो अगर आप जीतते हैं तो क्या उन जो बागवान हैं उनको कोई राहत देखने को मिलेगा?
अभी पार्टी की तरफ से मैनिफेस्टो तो जारी नहीं हुआ है, परंतु एक गारंटी के रूप में दस बातें रखी गई है जो हम जनता को गारंटी के रूप में कह रहे हैं। तो उसमें जैसे ओपीएस की बहाली है, महिलाओं को सम्मान जो है देने की बात है, उसी में बागवानी से भी जो है मुद्दा उसमें रखा गया है कि सेब का उचित मूल्य मिले, सेब के पैकेजिंग का जो मटेरियल है वो भी किसानों को, बागवानों को जो है उचित मूल्य पे मिले, उसका पूरा जो है आने वाले समय में जब हमारी सरकार बनेगी उस पर ध्यान दिया जाएगा।
सर, बीजेपी भी लगातार दावे कर रही है कि वो भी जीतेगी, आपके अगेंस्ट में सूरत नेगी भी हैं, तो आपको क्या लगता है कि जीत जो होगी या जो चुनाव होंगे वो कितने आर पार वाले होंगे, कितने कितना मजबूत टक्कर दोगे आप एक दूसरे को?
पूरे प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की जो सरकार रही है, जयराम जी मुख्यमंत्री जो हैं, इनका पाँच साल का कार्यकाल हिमाचल में जो है एक किस्म से काले अक्षरों में लिखा जाएगा, क्योंकि इनके कार्यकाल में हिमाचल हर क्षेत्र में पिछड़ गया है। हिमाचल में जो है विकास नहीं हुआ है। हिमाचल में हर वर्ग के लोग जो है समस्याओं से जुले हुए जूझ रहे हैं। इसमें चाहे कर्मचारी है, चाहे बेरोजगारी है, चाहे महिलाओं की बात है, सभी वर्ग किसान है, बागवान है, सभी जो है यहाँ पर जो है हर प्रकार की समस्याओं से जूझ रहे हैं। तो बीजेपी का जो है काम बहुत ही जो है निराशाजनक रहा है और लोग जो है महंगाई से त्रस्त हैं। हर तरह से लोग जो है इस सरकार को बदलने के लिए मन बनाया हुआ है कि दोबारा से कांग्रेस की सरकार बनेगी। जहाँ तक मेरे चुनाव क्षेत्र की बात है Kinnaur की, जो मेरे खिलाफ में जिनके साथ मैं चुनाव लड़ना होगा मुख्य रूप से बीजेपी के जो प्रत्याशी हैं सूरत नेगी, उन्होंने जो है पाँच साल में जो है सरकार का जो एक हमारा वन विभाग है उसका जो एक कॉरपोरेशन है वन वन निगम, उसके उपाध्यक्ष रहते हुए पाँच साल में उन्होंने Kinnaur की सूरत को बिगाड़ने में कोई कसर नहीं छोड़ा है। वो ट्रांसफ़र के मामले, ट्रांसफ़रों में भारी भरकम कमीशन लिए गए, स्कूलों में जो है अध्यापक नहीं, डॉक्टर नहीं हॉस्पिटलों में, और प्रशासन जो है बिल्कुल एक किस्म से जो है वहाँ पर ऐसा लगता था कि कोई प्रशासन ही नहीं है। सारे जगह पे जो है रिश्वतखोरी, भ्रष्टाचार बढ़ा, विकास नहीं हुआ। तो लोगों को इस जो कैंडिडेट है मेरे खिलाफ बीजेपी का, इनको परखने का मौका मिला और लोगों, लोग इनके जो पाँच साल का जो इनका एक किस्म से ये जो बीजेपी का जो अनकॉन्स्टिट्यूशनल इनको पावर्स मिले हुए थे मुख्यमंत्री के चाटुकार है नज़दीक में रहने का, तो उससे लोग तंग आ गए हैं और लोग मौका ढूंढ रहे हैं कि कब इनको जो है निकाल बाहर करेंगे।
सर, जिस तरीके से लगातार कयास लगाया जा रहा था कि जो पांच नाम सामने आने हैं वो इस लिस्ट में आ जाएगा, लेकिन अभी भी एक कार्ड नहीं खोला गया है और हमीरपुर का सीट है जो अनुराग ठाकुर का सीट माना जाता है, गढ़ माना जाता है, तो आखिर क्या कारण है कि कांग्रेस ने वो पत्ता अब तक नहीं खोला?
वहाँ पर ऐसी बात नहीं है। हमीरपुर भी जो पैनल में भी काफ़ी जो है प्रत्याशी थे, अब उनमें से जो है सबसे जो उचित है उसके बारे में मंथन किया जा रहा है और शीघ्र जो है शायद आज या कल तक उम्मीद है कि ये लिस्ट भी फाइनल हो जाएगी।
आप नॉमिनेशन कब करने जाएंगे?
अभी नॉमिनेशन का बीच में तीन दिन छुट्टियां हैं, अब एक ही दिन बचा है पच्चीस तारीख, तो मैंने तो पहले ही पच्चीस तारीख नॉमिनेशन बनने का निश्चित किया है, पच्चीस को भरूंगा।
सर, एक आखिरी सवाल आपसे जरूर पूछना चाहूंगी। बीजेपी के स्टार प्रचारकों की सूची जारी हुई है जिसमें खुद प्रधानमंत्री का नाम भी है, अमित शाह का नाम है, हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल का भी नाम है, यानी बीजेपी के तमाम जो बड़े कद्दावर नेता है वो हिमाचल पहुंचते हुए दिखेंगे। तो क्या लगता है आपको कि जो बीजेपी के उम्मीदवार होंगे उनको उस स्टार प्रचारक के वहां पहुंचने का फायदा होगा?
हाँ, ये जो 40 की सूची में जिसमें आपने बड़े बड़े कदावर नेताओं का, प्रधानमंत्री जी का नाम बताया है, इससे एक बात तो साफ है कि हिमाचल में बीजेपी जो है बैकफुट पर है। उनको डर है कि पाँच साल में काम तो किया नहीं, अब हार निश्चित है, इसलिए जो है इतनी बड़ी संख्या में बड़े बड़े चालीस से ज़्यादा, इसका मतलब कि दिल्ली में जो है एक महीना काम नहीं होगा। दिल्ली की जो सारी जो मंत्रिमंडल है केंद्र सरकार के सारे हिमाचल में मिलेंगे। अगर इन्होंने हिमाचल में पाँच साल में काम किया होता तो इनको इतने सारे मंत्रियों को, बड़े बड़े नेताओं को हिमाचल में उतारने की ज़रूरत नहीं थी। खुद प्रधानमंत्री जी जो है अभी पिछले जो है कुछ हफ्तों में जो है महीनों में आपके ये लगातार हिमाचल प्रदेश में आते रहे हैं। तो इससे ये बात है कि ये जो है काम किया नहीं है, केवल भाषण और जुमलेबाजी से दोबारा से लोगों को ठगना चाहते हैं। अब लोग काफ़ी जो है समझ गए हैं बीजेपी के चाल के बारे में, इनका जो मुखौटे के को जानते हैं, इनके झांसे में आने वाले नहीं है।
अड़सठ सीटों में से कितनी सीट जीतेगी कांग्रेस?
ये तो अब जनता ने फैसला करना है, हम कोई भविष्यवाणी नहीं कर सकते इस पर। हमें उम्मीद
लेकिन आपके ही नेता कहते हैं कि दो तिहाई बहुमत मिलेगा।
हाँ, वो तो हमारा कायस इसलिए लगाए जा रहे हैं कि जो इनके सिटिंग जो एम जो एम एल एज़ हैं या जो इनके मंत्री हैं, हमें उनके कारगुजारी में जनता को पता है कि कैसे कैसे काम किए हैं। ज़्यादातर ये लुढ़कने वाले हैं और जो हमारे लोग जो जीत के आएंगे तो दो तिहाई हमारा बहुमत आएगा।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका। तो ये थे हमारे साथ बात करने के लिए Jagat Singh Negi, जिन्होंने साफ तौर पर कहा कि जनता जनार्दन वोट देके ये तय करेगी कि कौन से उम्मीदवार की किस्मत में क्या होगा, किसको टिकट का फायदा होगा और कोई नाम सिर्फ इतिहास में रह जाएगा। नई दिल्ली से कैमरा पर्सन रोहन के साथ प्रियंका राय, khabar fast.